Hello friends and welcome to options for tomorrow. आप सब लोग बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले, पोजीशनल एनालिसिस शुरू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट। कई सारे लोगों को मैसेज आए कि सर पिछली बार सैटरडे और संडे को जो ऑफर था वो हमसे मिस हो गया है, क्या आप ऑफर प्लीज़ आज एक बार और दे सकते हैं? तो आप सभी लोगों के लिए मैंने ऑफर आज मिड नाइट तक के लिए लगाया है, 12 बजे तक अगर आप चाहें तो कॉम्बो कोर्स को डाउनलोड कर सकते हैं। जिनसे कभी भी कोई भी ऑफर मिस हुआ हो Options For Tomorrow के कॉम्बो कोर्स पर, वो जल्दी से जाके इस ऑफर को ग्रैब कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है वेबसाइट का, वेबसाइट विजिट करके 2599 में पूरा कॉम्बो कोर्स डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें ये सारे के सारे टॉपिक्स कवर्ड हैं। इनको ज़रूर एक बार चेक कर लीजिएगा कि आप में से इन कौन-कौन से टॉपिक्स आपसे छूटे हुए हैं और क्या strategies हैं, सब कुछ आप इसमें चेक कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक हुआ है, वीडियो के एंड में डिटेल में बात करेंगे कैसे डाउनलोड करना है। फिलहाल पोजीशन एनालिसिस आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पर वही पैटर्न कहीं एक नजर आया जो सुबह हमने 5 मिनट्स के टाइम फ्रेम में ऑप्शन चेन वाली वीडियो में देखा था। I hope आप सभी लोग सुबह की वीडियो जरूर देख रहे होंगे। अगर आपके पास सुबह की वीडियो नहीं आ रही, इसका मतलब आपने चैनल अभी तक Subscribe नहीं किया, चैनल Subscribe कर लीजिए जिससे कि आपसे वीडियो की मिस ना हो। फिलहाल 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम में अगर थोड़ा सा एनालिसिस करने की कोशिश करें तो कहीं ना कहीं कल से ये सिनेरियो कुछ बनता हुआ नजर आ रहा था। फिलहाल आज के कहीं ना कहीं सुबह के ऑप्शन चेन वीडियो में हमने देखा कि 19,950 पे एक छोटा सपोर्ट था और 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे देखें तो प्राइस एक्शन के हिसाब से भी कहीं ना कहीं 19,950 एक सपोर्ट बनता हुआ नजर आ रहा था। साथ के साथ 20,000 का अगर हम लेवल बात करें, 20,000 के लेवल पर कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंस सुबह मॉर्निंग में दिखाई दिया, जो सुबह मार्केट ने रेजिस्ट भी किया मार्केट को। धीरे धीरे टाइम बीतने के बाद, ये ध्यान रखिए 15 मिनट्स का टाइम फ्रेम है, इसलिए आपका डे यहां से शुरू हुआ है आज का, और <clears throat> कम कैंडल्स आपको नजर आएंगी 5 मिनट्स के कंपैरिजन में। मार्केट ने काफी देर यहां पे पॉज लेने के बाद एक अच्छा बिल्डअप जो है पुट राइटिंग का बनाया 20,000 के स्ट्राइक प्राइस पर, वो सपोर्ट बना, जिसके बाद मार्केट ने कुछ इस तरीके का सिनेरियो बना। फिलहाल अगर देखें डे एंड के हिसाब से कल का कुछ एनालाइज करने की अगर कोशिश करें 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पर, तो कहीं ना कहीं आपको एक जो है छोटा सा बियरिश मोड देखने को मिल रहा होगा। क्यों बोल रहा हूं मैं बियरिश मोड? क्योंकि अगर आप <clears throat> कैंडल की स्ट्रेंथ को देखेंगे, आखिरी कुछ कैंडल्स की स्ट्रेंथ को, तो जो ये फॉल मिला है, इस फॉल को कवर करने के लिए कई सारी कैंडल्स ने कोशिश की, बट बार-बार सेलिंग प्रेशर दिखाई दिया और सबसे लास्ट में मार्केट ने एक रेजिस्टेंस बनाने की कोशिश भी की। मार्केट के पास ज़्यादा टाइम नहीं था, मार्केट ने यहाँ पे क्लोजिंग ले ली। तो फिलहाल क्या हम इससे ये कंसीडर कर सकते हैं कि कल मॉर्निंग में हमें गैप डाउन दिखाई दे सकता है? अब इनकेस मार्केट मान लेते हैं कि मार्केट आज कंटिन्यू थी, अभी ये मार्केट के पास और टाइम था, तो मार्केट क्या फॉलो करती? बहुत ज़्यादा मार्केट यहां से सपोर्ट लेकर वापस ऊपर जाने की कोशिश करती, बट कहीं ना कहीं RSI को अगर हम देखें तो थोड़ा सा RSI भी बियरिश था।
60 के नीचे आ चुका था। तो अगर मार्केट लगातार कंटिन्यू करती और थोड़ा सा आधे घंटे एक घंटे, तो शायद हमें कुछ इसी तरीके के मूवमेंट दिखाई देते, जो RSI को 40 की तरफ मूव करता हुआ नजर आता और मार्केट हमें कुछ इस तरीके से मूव करता हुआ नजर आता अपने पहले पड़ाव जो था 20,035 के आसपास। तो अगर मार्केट हमें 20,035 के ऊपर ही कहीं ना कहीं ओपन होती हुई नजर आई, मींस अगर हमें 20,035 के आसपास कहीं ओपन होती हुई नजर आई, मतलब इस रेंज में कहीं ना कहीं ओपन होती हुई नजर आई, तो हमें वेट करना होगा। हम इंस्टेंट कोई भी डिसीजन नहीं ले सकते सुबह ओपन होने के बाद, क्योंकि ये पॉइंट एक सपोर्ट पॉइंट भी बन सकता है, लेकिन अगर इसका ब्रेकआउट मिलता है तो कहीं ना कहीं एक बियरिश मूड मिल सकता है। तो मेरे हिसाब से ये 15 मिनट्स का टाइम फ्रेम है, तो हमें यहां पर एट लीस्ट 15 मिनट या फिर 15 मिनट की दो कैंडल में 30 मिनट्स जरूर मॉर्निंग में वेट करना चाहिए। ये हम कब बात कर रहे हैं? जब मार्केट 20,030 या 40 के बीच में ओपन होता है, 20,030 या 20,040 के बीच में कहीं ओपन होता है, मींस छोटा गैप डाउन लेता है 35 या 40 पॉइंट्स का निफ्टी। तो कुछ इस तरीके के मूवमेंट हमें देखने पड़ेंगे यहां तक, जिससे कि हम देख सकें कि मार्केट जो है किस तरीके का मूवमेंट ले रहा है। यहां पर क्या ये सपोर्ट बनने की कोशिश करेगा या फिर एक रेजिस्टेंस बनने की कोशिश करेगा। दोनों चीज मॉर्निंग में कंफर्म हो जाएंगी जब हम ऑप्शन चेन की वीडियो करेंगे, तो आप लोग जरूर देखिएगा, मिस मत करिएगा सुबह की ऑप्शन चेन वीडियो। और अब यही चीज हम लेकर चलते हैं कि अगर हमें Gap Up मिलता है तो आप ऑलमोस्ट मान के चलिए कि अगर Gap Up मिलता है हमें 20,063, 65 के आसपास मार्केट ने क्लोज किया है, और कहीं ना कहीं अगर यहां से हमें 40 या 50 पॉइंट्स का Gap Up मिलता है तो ऑब्वियस सी बात है मार्केट कहीं ना कहीं 20,100 या 20,090 पॉइंट्स के आसपास ओपन होगा। That means कहीं ना कहीं आज का जो एक रेजिस्टेंस जोन था वहां पर मार्केट कहीं ओपन लेगा। Then again हमें सुबह मॉर्निंग में ऑप्शन चेन वीडियो के साथ ये कंफर्म करना होगा कि क्या 20,000 के लेवल पर हमें सपोर्ट बनता हुआ दिखाई दे रहा है। मींस पुट राइटिंग अच्छी होनी चाहिए तभी 20,000 एक बहुत अच्छा सपोर्ट बनता हुआ नजर आएगा। अगर कॉल राइटिंग बनती हुई दिख गई 20,000 पर और 20,100 पर, तो फिर फॉर श्योर कहीं ना कहीं ये एक रेजिस्टेंस जोन डिक्लेयर हो जाएगा निफ्टी के लिए, और निफ्टी शायद 20,040 के भी लेवल्स को ब्रेक करते हुए कहीं ना कहीं 19,950 जो उसका प्रीवियस सपोर्ट है वहां पर कहीं ना कहीं मूव करने की कोशिश जरूर करेगी। अब इसका कंफर्मेशन लेते हैं वन आवर के टाइम फ्रेम पे कि क्या हमें वन आवर के टाइम फ्रेम पे सेम चीज दिखाई देती है कि नहीं। चलते हैं निफ्टी के वन आवर के टाइम फ्रेम पे। वन आवर के टाइम फ्रेम पे कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स जो भी थे वो मैंने आपके लिए ड्रॉ किए हुए हैं, जैसे 20,110, यहां पर एक लेवल दिखाई दे रहा है 20,015 के आसपास और एक लेवल दिखाई दे रहा है 19,950। ये कहीं ना कहीं एक रेंज सिचुएशन थी निफ्टी के लिए आज, और इस मार्केट को इसी रेंज को ब्रेक करने के बाद मार्केट ने एक बुलिश मोमेंटम लिया और उसके बाद कहीं ना कहीं एक फॉल की भी तैयारी मार्केट कर रही थी।
अब रही बात, सेम चीज आती है हमारे कि अगर मार्केट हमें Gap Up ओपन होती है, मींस अगेन इस रेजिस्टेंस जोन में कहीं ना कहीं ओपन होगी, तो कोशिश हमें करना है अगर 20,100 को मार्केट सस्टेन नहीं कर पाती है तो कहीं ना कहीं हम कोशिश कर सकते हैं 20,000 के लेवल्स तक मार्केट को लाने के लिए नीचे की तरफ शायद मार्केट आपको मूव करती हुई नजर आए, जो ये लेवल कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। सेम लेवल से मार्केट कहीं ना कहीं नीचे की तरफ आने की कोशिश कर सकती है। कहां तक? 20,000 पहले, और अगर इस लेवल को भी क्रॉस करती है तो 19,950 के लेवल्स के लिए, और 19,950 के भी लेवल्स अगर ब्रेक होते हैं तो उससे नीचे 19,875 के आसपास के लेवल्स हैं। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जैसे कि ये नंबर कहीं पे लिख सकते हैं, जिससे कि आपको शायद कल हेल्प हो जाए। तो वन आवर के टाइम फ्रेम पे भी सेम चीज़ हमें नज़र आ रही है, कहीं ना कहीं बहुत हल्का बियरिश एक मोड दिखा दिखने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि वन आवर के टाइम फ्रेम में इस मार्केट में काफ़ी अच्छा बायर्स ने कोशिश की मार्केट को पुल करने के लिए, बट सेकंड कैंडल में सेलर्स एक्टिवेट हुए, थर्ड कैंडल में फिर से एक बार बायर्स एक्टिवेट हुए, तो थोड़ा सा टाइट मामला है क्योंकि नीचे एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है ट्वेंटी थाउजेंड का। तो कल सुबह की ऑप्शन चेन वीडियो में ट्वेंटी थाउजेंड का लेवल ही डिसाइड करेगा कि मार्केट किस तरफ का मूवमेंट ले सकता है, क्योंकि twenty thousand almost all time high, previous भी 19,990 का हाई था, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है ट्वेंटी थाउजेंड। ट्वेंटी थाउजेंड पर पुट राइटिंग अच्छी दिखेगी तो मार्केट आपको ऊपर मूव करता हुआ तो नहीं दिखाई देगा, बट गिरेगा नहीं, आपको कहीं ना कहीं twenty thousand one fifty, two hundred मतलब वन हंड्रेड के आसपास मूव करता हुआ दिखाई देगा, ट्वेंटी थाउजेंड के नीचे नहीं आएगा अगर ट्वेंटी थाउजेंड पर अच्छी पुट राइटिंग हो गई। और ट्वेंटी थाउजेंड पर अगर टाइट जोन हो गया तो चांसेस हो पाएंगे थोड़े बहुत नीचे की तरफ आने के लिए। तो जिन्होंने पुट होल्ड किया है उनके लिए भी आंसर मिल गया होगा, जिन्होंने कॉल होल्ड किया है उनके लिए भी आंसर मिल गया होगा। अब चलते हैं bank nifty की तरफ, जिसकी आज एक्सपायरी खत्म हो चुकी है और निफ्टी की कल एक्सपायरी भी है, तो थोड़ा सा मोड देखना पड़ेगा। bank nifty को वन फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम पर अगर हम थोड़ा सा गौर करते हैं, फिफ्टीन मिनट्स के टाइम पर अगर bank nifty को देखें तो ऑलमोस्ट एक रेजिस्टेंस जोन में है, बट रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं कर पाई है। रेजिस्टेंस जोन 45,900 के आसपास जो आज का प्राइस एक्शन था, मार्केट ने ओपन लिया 45,900 पर, वहां से फॉल लिया है लगातार। तो फिलहाल ये एक रेजिस्टेंस जोन मार्केट के लिए बन चुका है। मार्केट ने यहां पर भी कुछ इस तरीके का एक चैनल बनाकर दिखाया था, हमने फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पे भी चैनल देखा था, इसका ब्रेकआउट मिला और एक बात अच्छा मूवमेंट ऊपर की तरफ देखने को मिला। हालांकि आज एक्सपायरी भी थी bank nifty की, तो अभी फिलहाल तो bank nifty का ट्रेड ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। और अब एक्सपायरी के दिन आप, आप, आप ये देख सकते हैं कि कल जिन्होंने यहां पर लगातार पुट में एंट्री बनाई मार्केट को देखकर, आज उन सब का पैसा जीरो हो चुका है। तो सेलर के पास हमेशा एक कमांड रहता है, वो अगर उठा रहा है। तो अगर इस तरीके से एक लॉजिक लगाने की कोशिश करें निफ्टी में तो आप ये लॉजिक लगा सकते हैं कि शायद आज मार्केट ने जो बुलिश मोमेंटम दिखाया है कल वो कहीं ना कहीं पुट साइड में ले जाकर हो सकता है जीरो कर दें। तो let's see कल के किस तरीके का मूवमेंट रहता है। फिलहाल निफ्टी को, बैंक निफ्टी को अगर वन डे के चार्ट पे देख, वन आवर के चार्ट पे देखें, वन आवर के चार्ट पे देखें तो कहीं ना कहीं इस कैंडल में एक सेलिंग प्रेशर दिखाई दिया और यहां पर एक पॉज मोड दिखाई दिया। वो भी कहां पर दिख रहा है, कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंस जोन ही नजर आ रहा है बैंक निफ्टी का। तो फिलहाल अगर Gap Up मिलता है मींस मार्केट 46,000 के लेवल्स के आसपास कहीं ओपन होती है, जो आज भी एक रेजिस्टेंस बन गया था, हालांकि काफी दूर था 46,000, और तो आज तो ऑप्शन चेन में 46,000 आपको आखिरी टाइम में सेकेंड हाफ में एक अच्छा रेजिस्टेंस बनता हुआ नजर आया था। यार सेकेंड हाफ का ऑप्शन चेन चाहिए तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, और मैं कोशिश करूंगा कल सेकेंड हाफ का ऑप्शन चेन करने के लिए। बस आप लोग सपोर्ट करते रहिए, मैं वीडियोस बनाता रहूंगा और सारी चीज़ें कोशिश करूंगा ज़्यादा से ज़्यादा आपको एक्सप्लेन करने के लिए। फिर भी आ, आप लोग का रिस्पॉन्स बहुत इंपॉर्टेंट है। <clears throat> तो फिलहाल 46,000 के आसपास कहीं मार्केट ओपन होता है तो let's check tomorrow option chain में कि 46,000 आई होप रेजिस्टेंस ही होना चाहिए कहीं ना कहीं कल। और अगर 46,000 एक अच्छा रेजिस्टेंस होगा तो कहीं ना कहीं सपोर्ट आप लोगों को पता है 45,500 के आसपास कहीं ना कहीं बन जाएगा, जो कि ये रेंज है। तो क्या मार्केट कल हमें किस इस तरफ का एक मूव दे सकता है, लेट्स चेक. फिलहाल इंपॉर्टेंट लेवल्स 46,090, 45,950, 45,630 के आसपास और 45,330, ये लेवल्स आप मार्क कर लीजिएगा। वन आवर के टाइम फ्रेम में कहीं ना कहीं आपको ज़रूर हेल्प करेंगे। फिलहाल जो एक वन आवर के टाइम फ्रेम में एक अच्छा बुलिश पैटर्न बना है, मार्केट ने ये लेवल ब्रेक किया 46,650 का और एक अच्छा मूव भी दिया है। लेट्स चेक कि क्या ये रेजिस्टेंस कल काम करता है। कल सुबह का ऑप्शन चेन वीडियो मिस मत करिएगा बिल्कुल भी। अगेन फिर से एक बार सभी लोगों को रिमाइंड करा रहा हूँ, कॉम्बो कोर्स पर एक अच्छा ऑफर आज मिडनाइट 12 पीएम तक है, तो अगर आप चाहते हैं और 12 पीएम के बाद इसका प्राइस वापस टू ट्रिपल नाइन हो जाएगा। और स्कैल्पिंग पर बहुत जल्द कोर्स आने वाला है, क्योंकि उसकी ऑलमोस्ट 2 से 3 ट्रेड्स कंप्लीट हो चुकी हैं जो मैं बना रहा हूं उस कोर्स के लिए, खासकर स्कैल्पिंग कैसे करते हैं उसको करके दिखा रहा हूं। तो वो ट्रेड चल रही है इसलिए ट्रेड की वीडियो नहीं डाल पा रहा हूं। और कितने लोग वेट कर रहे हैं स्कैल्पिंग वाले कोर्स का, प्राइस कुछ खास नहीं रखूंगा, बहुत हल्का प्राइस रखूंगा। आप सभी लोग जानते हैं मैं कोई ज़्यादा प्राइस नहीं लेता हूं। और क्या प्राइस होना चाहिए उसका स्कैल्पिंग के कोर्स का, काफ़ी अच्छा लेंदी कोर्स है और काफ़ी बारीकी से कैंडल्स के बारे में कुछ इंडिकेटर्स भी यूज़ किए हैं, कुछ स्ट्रैटेजीज भी यूज़ किए हैं, ट्रेड करके भी दिखाई हैं, छोटे कैपिटल से बड़े कैपिटल से एवरेजिंग सब कुछ है, स्कैल्पिंग से रिलेटेड ऑल टोटल उस कोर्स के अंदर होगा। तो आप लोग प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल ये उसके पहले लेकिन ये ज़रूर आपको सीखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसा कोई मत करिएगा, मेरा सजेशन है, बाकी आपकी मर्जी है कि आपने कॉम्बो कोर्स नहीं लिया, मीन्स ये सारी चीज़ें नहीं सीखी, मैं कॉम्बो कोर्स लेने की बात नहीं कर रहा हूँ, ये सारी चीज़ें सीखने की बारी बात कर रहा हूँ। इन सब चीज़ों के साथ आपका एक्सपीरियंस नहीं है और आप डायरेक्ट स्कैल्पिंग टेक्निक पे कूदते हैं कि मैं स्कैल्पिंग का कोर्स ले लेता हूँ, अब तो मैं डायरेक्ट सीधे स्कैल्पिंग पे चला जाऊँगा और जल्दी से पैसा बना लूँगा, ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि बेस आपका क्लियर नहीं होगा तो स्कैल्पिंग ऑब्वियस सी बात है एक बहुत खतरनाक भी चीज़ है। अच्छा प्रॉफिट बनता है बिग क्वांटिटी के साथ, बट रिस्की भी बहुत है, क्योंकि जब लॉस होता है तो बड़ा लॉस होता है। तो वो सारी चीज़ों को टैकल करने के लिए इन सारी चीज़ों को आपको पहले आना चाहिए। तो जो लोग भी शायद ये वेट कर रहे हैं कि मैं सीधे स्कैल्पिंग कोर्स लूँगा, नहीं, पहले आप इन चीज़ों को ज़रूर फॉलो करें। टाइम कहीं नहीं जा रहा है, मार्केट कहीं नहीं जा रहा है, सारी चीज़ें यहीं हैं, तो वेट करिए। और आप लोग कमेंट करके बताइए कौन-कौन वेट कर रहे हैं। तो कल मिलते हैं सुबह ऑप्शन वीडियो के साथ। Thank you.